दोस्तों क्या आपको पता है कि प्रकास की जो प्रॉपर्टी जो होती है लाइट की जो प्रॉपर्टी जो होती है उन में से कुछ प्रॉपर्टी को साउंड भी फालो करता है इनहीं में से एक प्रॉपर्टी के बारे में हम डिस्कस करेंगे reflection of sound के बारे में जब sound waves एक medium से चल कर किसी दूसरे medium के surface से जाकर टकराती हैं तो टकराने के बाद wave पहले medium में वापस लोटाती हैं इसे ही sound का reflection काते हैं reflection of sound काते हैं आपको पता होना चाहिए कि reflection of sound जो है बिलकुल light के reflection की तरह होता है लेकिन sound का wavelength अधिक होने के कारण इसका जो reflection है वो केवल बहुत बड़े आकार के जो surface होंगे उनी से reflect होता हुआ दिखाई देता या सुनाई देता है आपको अच्छी तरह से ये पता है कि जब light किसी angle पर incident होती है और surface से ठकराती है तो वह उसी angle पर दूसरी direction में reflect हो जाती है यानि angle of incidence is equal to angle of reflection होता है हम लोग light के बारे में या अच्छी तरह से जानते हैं बिल्कुल इसी आधार पर हमारा sound भी काम करता है बिल्कुल एक rubber ball की तरह जैसे अगर rubber ball को इधर से throw किया जाए तो वह एक बिल्कुल इक्वल एंगिल पर reflect हो जाएगा रिटर्न हो जाएगा उसी medium में इसी तरह से हमारा sound भी काम करता है देखी यह source of sound है यहां से sound 45 degree पर incident किया गया और फिर यह टकरा कर surface से 45 degree पर reflect हुआ receiver तक पहुंचा है just like light sound is reflected by the solid and liquid surface the reflection of sound always the law of reflection यह भी reflection की जो नियम में उनको फालो करता है कौन सा नियम था incident angle is equal to reflected angle पाला यह ला है law of reflection की incident angle और reflected angle same रहता है and second is the incident direction of sound reflected direction of sound and the normal to the point of incidence all lie in the same plane यानि incident sound wave reflected sound wave और जो इस पर नॉर्मल पर्पेंडिकुलर लाइन ड्रा की जाएगी जहां से यह ठकरा कर वापस बैक हो रहा है तो यह तीनों सिंग इसी plane में है situated तो यह दो ला होते हैं law of reflection के और यह बिलकुल light की तरह फालो करता है sound wave इस ला को आप बिलकुल एक practical activity के द्रूबी करके देख सकते हैं ठीक है इसमें क्या कहा रहा है यह टेक ड्राइंग बोर्ड ठीक and fix it the vertical position on the table पुट्टू मेटेलिक और कार्डबोर्ड ट्यूब्स ए एंड बी एस सोन इन फिगर इस ट्यूब्स मेक सेम एंगिल वीद इच अधर ऐसा प्रखिए कि यह सेम एंगिल बनाए एक दूसरे से ठीक है अब आप एक जो है alarm clock को फाले वाले ट्यूब के बिलकुल सामने रखिए ठीक है तो इसकी जो sound होगी टिक टिक वो sound यहां से इस ट्यूब से होते हुए जाएगी और यहां इस ट्यूब से होते हुए हमको सुनाई देखी अब इस ट्यूब को आप मूब कराके देखेंगे ठीक है एक बार इधर रखेंगे एक बार यहां रखेंगे फिर यहां रखेंगे फिर यहां रखेंगे और उस दोरान आपको यह notice करना है कि किस angle पर आपको ज़्यादा sound सुनाई दे रही है तो आप notice करेंगे कि जिस angle पर यह pipe है उसी angle पर जब यह pipe आएगी तो ही आपको maximum sound सुनाई देगी कारण क्योंकि sound follows the law of reflection angle of incidence जितना होगा angle of reflection भी उतना ही होगा तभी हमको maximum sound सुनाई देगी एंगल आई is equal to angle तो आपके लिए एक होमवर्क है इस activity को आप अपने घर पर try कर सकते हैं घर पर यह सारी चीज़ें उपलब दोती हैं आप अरेंज करके इस activity को करिए और comment करके ज़रूर बताईए कि आपने इस से क्या सीखा हमारा अगला पॉइंट है हाँ एक और बात आप लोगों की जानकारे के लिए बता दो कि जो यह reflection of sound है इसका हमारे daily life में कई example देखने को मिलता है जैसे कि यदि हम किसी कुए में देख कर जाग कर बोले तो हमें अपनी आवाज पानी से परावर्ति थोकर फिर से सुनाई देती है reflection में सोता है परावर्तन ठीक है reflection आप साउंड दिवारों से पहाड़ों से समुत तल से नदी से प्रित्वी तल से सभी चीजों से हो सकता है reflection ठीक है नेक्स्ट हमारा है देखिए जब sound waves होती है न वो किसी solid tower या वाल या पहाड से ठकराती है तो वहां से reflect back होती है ठीक है तो इस reflected sound को हम क्या कते है अब आपको मैंने इस से पहले वाले वीडियो में एक चीज बताया था persistence of hearing ठीक है persistence of hearing में मैंने बताया था कि हम लोग के कान के अंदर एक quality है जिसके ताहत अगर कोई sound हम सुनते हैं तो उसका effect हमारे कान पर 0.1 सेकेंड तक रहता है इस जिसकी होजन से हमको continuity बनी रहती है sound म है और कोई confusion नहीं होता है लेकिन यदि कोई sound इस 0.1 सेकेंड के नियम को ना फालो करें जैसे कि यहां पर देखिए if we clap our hands while standing at some distance from a high and huge while we hear the clapping of our hands again after some short interval of time हम लोग को क्या होगा कि जो clapping अगर हम बंद भी कर दें तो कुछ देर के अंतर पर हमको एक या दो बार या तीन बार clapping सुनाई देने लगती है the sound of clap here by us known as eco जो यह सीधे न सुनाई देकर थोड़े समय बात सुनाई दे रही है हमें clapping की आवाज वह कहलाती है आपने अकसर यह देखा होगे कि जैसे हम किसी ही लिस्टेशन पर जाएं या किसी बड़े कमरे के अंदर हम कुछ बोलते हैं तो हमें एक के बाद दूसरी तिसरी आवाज भी सुनाई देती है अपनी तो उसके पीछे रीजन यह होता है कि जब भी हम जैसे कोई sound produce करते हैं तो sound produce करने पर वह sound सीधे एक तो सीधे सीधे हमारे कानों तक पहुंचती है ठीक डायरेक्ट साउंड और उसके बाद और जो sound waves होती है वह वाल से ठक्रा कर या कमरे में रख्यों यान चीजों से ठक्रा कर भी हमारे कानों तक पहुंचती हैं अगर यह सारी sound एक साथ जितने जल्दी डाइरेक्ट साउंड पहुँच गई उतने ही समय में एगर यह रिफ्लक्टेड साउंड भी पहुँच गई तब तो हमें कोई दूसरी आवाज सुनाई नहीं देगी लेकिन अगर यह reflected sounds direct sounds के बाद यानी कि 0.1 best territory के बाद हमारे पास तक महुचेंगी तो हमको वही आवाज दुबारा सुनाए देगी जितना देर तक वह एनरजी रिफ्लेक्ट होकर आती रहेगी हमें वह आवाज बार-बार सुनाए देती रहेगी और आप जानते हैं इसी को इको कते हैं इको और कुछ नहीं केवल यह जो रिफ्लेक्ट आप साउंड है उसी का रिपिटीशन हो रहा है उसी करण हमको इको सुनाए देती है यानि सारी साउंड अगर एक साथ भाई अगर कमरा छोटा होता तो शारी की सारी साउंड जो डायरेक्ट हा रही है जो रिफ्लेक्ट होकर आ रही है दिवालों से वो सब एक साथ हमारे कानों तक पहुंच जाती है जिसकी वुज़र से हमको नहीं सुनाए जाते हैं तो एक तो आपकी direct जाती है अगले person के कान तक या जा कर ठक्रा कर अमारे कान तक पहुंच जाती है सीदे और दूसरी sound जो reflect होकर वहाँ तक पहुंच रही है या reflect होकर वापस आ रही है तो वह साउंड अगर 0.1 सेकेंड के बाद हमारे कानों तक पहुंचेगी तो हमको जो है बार-बार वही आवास सुनाए देगी जिसको हम कहते हैं एको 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 इसे रिफलेक्शन आफ सांड टीपकल एक्जांपल आर दा इको प्रोड बादम आफ वेल बाद इंपर्टी रों इन सारे जगह पर इको आपको सुनने को मिलता है एक ट्रू इको इजे सिंगल रिफलेक्शन आफ दे सांड सोर्स बिल्कुल साफ साफ इको हमको अगर सुनाए दे तो एक सिंगल रिफलेक्शन जो होता है उसमें साफ साफ सुनाए देता है उसके बाद बाकि जितने रिफलेक्शन होते हैं उसमें क्या होता है कि सांड की इ साउंड इसको अभी हम समझाएंगे कैसे हम एको को काल्कुलेट करते हैं कि कितनी दूरी पर इको प्रड्यूस होगा इसको मैं एक्स्प्लेंड करूंगा अभी यहां देखिए पहले आपको यह जान लेना जरूरी है सबसे पहली चीज अभी मैंने बताया टाइम गैप बिट्विन दा ओरीजिनल साउंड और रिफ्लेक्टेट साउंड के बीच टाइम गैप होगा तो हमको इको सुनाई देगा और टाइम गैप आपको बताया मैंने कि पर्सिस्टेंस आप होता है 0.1 सेकेंड अगर उससे ज्य साउंड पहुंचने में हमारे कान तक तो हमको इको सुनाई देगा दूसरा है डिस्टेंस बिट्विन दसोर्स आप साउंड और अगर सोर्स आप साउंड और जिससे टक्रा कर आवा जो आपसारी उनके पीच की डिस्टेंस बहुत मैटर करती है ठीक है आपको पता है कि स् की 44 मीटर पर सेकंड होती है और हुआ पिटीजिस ट्रेंस बाइन आवाकि साउंड इन vine 0.1 सेकेंड में हमको डिस्टेंस निकालना है डिस्टेंस हम क्यों ले रहा है डेखिए क्टोटल डिस्टेंस आप ट्रुपाल त्रुगल लिख साउंड टू स्पीड आसॉंडamp वापस भी तो आएगा ताम ना इको सुनाए देगा तो इसलिए टू डी टू डी इस इक्वल टू विलाश्टी इन्टू टाइम तो आप विलाश्टी आप साउंड हम जानते हैं 344 मीटर पर सेकंड होता है और टाइम हमने लिया 0.1 सेकंड या 1 अपन 10 सेकंड परसिस्टेंस साफीर हम तो एक कल्कुलेट करके देख लेते हैं 2D इस इक्वल टू थरती फोर पोंट पोर मीटर यहानी दी इस इक्वल तो 17.2 मीटर लॉख्बख 17 मीटर कम से कम लगबख 17 मीटर की दूरी होनी चाहिए सोर्स आफ साउंड और जो अब्जेक्ट है जिससे ठक्राकर रिफ्लेक्ट बैक हो रहा है साउंड उन दोनों के बीच मीनिमम सेवन्टीन इस्ट्रेंस के लिए डिस्ट्रेंज विफ चेंज आफ करते अरे टंप्रेचर जिसे अफैर करते खेंजra फिक Surface सकती है तो आपने देखा कि अगर आपको साफ साफ सुनना ऐसे तो इको आपको टेन मीटर का भी रेंज है सोर्स और रिफ्लेक्टेटर सर्फेस के बीश तो भी को का कुछ असर सुना ही देगा लेकिन अग्दम क्लियर इको अगर आप सुनना चाहते हैं तो वह एको आपको 17. 17.2 मीटर या लगबक 17 मीटर की डिस्टेंस होगी सोर्स आप साउंड और रिफ्लेक्टेट सर्फेस के तो क्लियर इको आपको सुनाई देगी उसके बाद आता है एक और मैटर करता है जैसे यह तो हो गया डिस्टेंस बिट्वीन दा सोर्स आप साउंड और अबजेक्ट उसक कि उसका नेचर कैसा अब वह अध्याबिंग मैटेरियल का अगर बना हुआ है कि साउन एनरजी को 11 साउंड इनरजी के जादातर मात्रा को आप जार्व कर लिया तो तो बहुत कम मात्रा बचेगी तो रिफ्लेक्ट होकर हमारे कान तक पहुंची नहीं पाएगी तो यह नेचर आफ ऑफ्स्टिकल भी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि जो औरोध है जो जिससे टकरा कर साउंड को वापस आना है वह कैसा मटेरियल का बना हुआ है अगर मैटेरियल का होगा तो मैटर करेगा उसके बाद एक है साइज आफ ऑब्जेक्ट जो अपस्टिकल है जहां से टकरा कर साउंड को वापस आना उसका साइज कितना बड़ा है कितना छोटा है देख रहा है यह साउंड ऐसे बढ़ती जा रही है देखिए तो अगर जो जिससे टकरा रहा है पहाड या जो बिल्डिंग है उससे तो अगर उसका साइज बहुत छोटा होगा तो भी एको उमको कम सुनाई देगा तो साइज पर भी डिपेंड करता है कि इको आपको सुनाई देगा कि नहीं इको कैन वी प्रड्यूश्ट इप दसाइज आप डॉप्स्टिकल रिफ्लेक्टिंग दे साउंड इज क्वाइट लार्ज वाइज जी जो अभी हमने समझाया तो यहां से अब उमीद है आप लोगों को इको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा यह देखिए अगल पर देखिए जाकर टकरा कर रिफ्लेक्ट बैक हो रही है ठीक है अलग अलग अगल पर रिफ्लेक्टि मतलब मॉल्टिपल रिफ्लेक्शन्स हो रहे हैं एको की बारे में थुड़ा यह मैं बताना चाहता हूँ कि जैसे माने यह कोई बहुत बड़ा हाल है वहां पर से भरा हुआ है वह तो भी हमें जो है इको सुनाई नहीं देगा क्यों क्योंकि इस कंडिशन में क्या होगा कि जो यह कुर्सियां यह पर्सन और जो पर्दे लगे हुए हैं सरीर पर जो कपड़े हैं यह सब क्या होता है साउंड एनर्जी को बहुत हट तक अपजार्व कर अपकर देख हैं लिदेशना को सुनाई नहीं देता है की टाइम्स भाई ये ऑफ स्ट inadequal Stop multiple 05 में जब कई बार रिफ्लिक्ट सेध रेक होता तो हमको क्या होता है कई से ही को सुनाई देते हैं जैसे यहां पर देख रहा है इसको आपका कभी नाम सुनते हैं विस्परिंग गैलरीजिण के था धिविस्परिंग गैलरी च्या हता है अ में सपरिंग गैलरी गूर्टिक्र मोरे जाल खुंचर दक YEर्ड तर घया संब गर्डवरा गैलरी गैलरी एंधि ग्देश्व दो देखा होगा कि जो है अगर किसी जगह बोल रहे हैं आप तो आवाज reflex बैक होकर कई बार आपको सुनाई देती है multiple echo सुनाई देते हैं पहाड़ों पर भी आपने अक्सर देखा होगा पहाड़ी छेतरों में अगर आप किसी वैली में तेज से सोर चिलाते हैं सांड्स प्रोड्यूस करते हैं तो जो सांड्स रिफ्लेक्ट वैको कराती है तो से उनको मalटिपल इको सुनाई देते हैं कई ऽिक मर् को आ冷प में बहुत uh यूज है आप देखिए इसी तरह लगबग मल्टिपल इकोज होते हैं एक सोर्स यहां से स्टार्ट होता और देखिए कितनी जगह से यह टक्रा रहा है सर्फिस से और टक्रा कर फिर वापस हमारे कान तक आता है के रूपने तो इसलिए मल्टिपल इकोज हमको सुनाई देते हैं डॉम्सेट गैलरी में जिन को में विस्परिंग गेलरी भी करते हैं स बहुत से जाता है electrical instruments में multiple reflection होता है जो स्थτιतो स्कोप करते यूज करते हैं डॉक्टर उसमें भी हमारा घ्युबं रिफ्लेक्षन होता है जिसकी जाद से हमको क्या होता है दढ़कन की आवाज सुनाई दकती है तो सिने माहाल और अर्डिटरियम देखते हैं आप कर्ड सेफ के बनाय जाते हैं ताकि मल्टिपल रिफ्लेक्शन जो है वहां तक आडियंस तक पहुचे और उन्हें साफ और तेज आवाज सुनाई दे जो सुनने की मसीन होती है येरिंग एड उसमें भी मल्टिपल रिफ्लेक्शन होता है जिससे हमको बहुत आसानी से आवाज सुनाई देने लगता है हमारा नेक्स ठापिक है रिवर्बिरेशन जनरली आप लोगों ने ये फील किया होगा कि जो सौंड है वो किसी हाल की दिवारों छतों फर्सों से कई बार रिफ्लेक्ट वैक होता है मल्टिपल रिफ्लेक्शन होता है वहाँ और इस multiple reflection के कारण ही जो sound है वो sound source को अगर बंद भी कर दिया जाए तो उसके बाद भी sound बिलकुल बंद नहीं हो पाती है कमरे के अंदर वह जो है हमको main sound source को off कर देने के बाद भी बहुत सी जो sound हमको सुनाई देती रहती है कुछ देर तक इसी को हम कहते है रिवर्बिरेशन जिसको आप कहते हैं हिंदी में गूजना गुंजन अगर आपने कुछ बोला और आपके बोलने के कुछ देर बाद जो है आपने बोलना बंद कर दिया लेकिन इसके बाद भी मतलब main source बंद ह हो गया इसके बाद भी sound reflect back होकर हमको सुनाई देती रहती है तो वहां क्या होता है गूजने लगता है हाल में तो उस गूंजन को ही हम क्या करते हैं रिवर्बिरेशन कहते हैं और उस time को जिस time में यह सुनाई देती है उसको रिवर्बिरेशन टाइम कहते हैं देकिए देख नहीं कि जब सोर्स है जो sound का एक बार sound produce किया उसके बाद वह बंद हो गया लेकिन बंद होने के बाद भी हमको लगाता है original sound का reflected पार्ट सुनाई देता रहता है कुछ देर तक तो यह जो प्रोलांगेशन आप sound है ठहरना sound का रुकना sound का ठहरना यही रिवर्बिरेशन कहलात है ऐसे अब इको और रिवर्बिरेशन में डिफ्रेंस क्या है इको में क्या होता है कि आपने sound produce किया तो जो रिफ्लेक्टेट साउंड है इको के रूप में वह यह क्या दो बार सुनाई देती है लेकिन और दूसरी चीज की original sound cut-up करने एक यह दो बार इको सुनाई देता है है ठीक लेकिन लेकिन रिवर्बिरेशन में क्या होता है कि एक बार sound produce कर लेने के बाद sound source को off कर दीजिए उसके बाद क्या होगा कि आपको multiple eco's सुनाई देंगे original sound बंद हो जाने के बाद भी एक के बाद दूसरा दूसरे बाद तीसरा तीसरे बाद चोता इस तरह multiple eco's सुनाई देते हैं जिससे क्या होता है बांड की प्रोलॉंगेशन आप साउंड बना रहता है साउंड का ठाराव सा बना रहता है बना रहता है कुछ देर तक और गौझने जैसी आवाज हम को सुनाई देती है गउस्टी है आवाज कमरे खेंद तो इसको म क्या करते हैं reverberation. A sound produced in a hall undergoes multiple reflections from the wall, floor and ceiling before it becomes inaudible. मतलब कि जब एक बार sound produced हुआ है और वह आवाज multiple reflection के थूरू audience तक पहुंचती है कई तरफ से reflect back होकर ठीक है जब कि original sound को off कर दिया गया है लेकिन उसके बाद भी कुछ देर तक हमको reflected sounds eco के रूप में सुनाई देती रहती है इसी को कहते है river variation देख रहा है यहाँ यहाँ पर किसने sound produce किया इन्होंने और यह sound कितने तरफ से इस जो audience से इस तक पहुंच रही है तो अगर यह sound source stop भी कर दिया जाए तो यहाँ से जो आवाज produce हुईती हुआ कई तरफ से reflect back होकर पहुंचेगी इस audience तक तो उसे four times या five times वही आवाज सुनाई देगी जबकि original sound बंद कर दिया गया है तो इसी को multiple reflection के द्वारा जो कई ego सुनाई दिया एक के बाद देखके बाद देखके बाद तो जो यह prolongation बन गया sound का original sound cut off करने के बाद भी that is known as reverberation गूजना और यह reverberation time क्या हुआ sound produce करने के बाद cut off कर दी गई source को बंद कर दिया गया तो इसके बाद यह जो sound कई बार reflect बैक होकर audience तक पहुँच रही है तो जिस timing के दौरान यह घटना घट रही है जिस timing के दौरान यह हो रहा है उसी time को क्या कहते है reverberation time कहते है तो reverberation time is defined as the time interval for which the original sound appears to be prolonged उस time को जिस time के दौरान ऐसा लगता है कि original sound बिलकुल ठहर सी गई है और follow कर रहे हैं सब उसको for an architect reverberation time of the auditorium is the main concern किसी भी auditorium hall का के अंदर अगर reverberation time बहुत ज़्यादा होगा तो कोई भी program होगा तो आवाज साप साप सुनाई नहीं देगी क्योंकि एक बार जो कोई कुछ को बोलेगा तो वो कई बार गूजेगा हाल के अंदर तो अगली बात जब बोलेगा वो person माइक से तो लोगों को बाती नहीं समझ में आएगी क्योंकि पहले वाले आवाज का reflection अभी आता रहेगा तो इसी लिए किसी भी आडिटोरियम हाल का जो रिवर्बिरेशन टाइम है वह एक आर्किटेक्ट के लिए बहुत ज्यादा बड़ी चुनावती होता है अगर वह सही से नहीं हाल को बनाएगा तो यह जो रिवर्बिरेशन है यह इफेक्ट उसमें दिखेगा जो की सही से किसी भी प्रोग्राम को पंडख नहीं होने देगा यह जो रिवर्बिरेशन है टाइम है इट कैन बी डिक्रीजट बाई यूजिंग सांड अब्जार्विंग माटेरियल सिन दाडिटोरियम फार एक्जामपल दसी लिंग अब दाडिटोरियम इज मेड बाई शॉफ स्कुनिटोरीटोरियूम समझ रहें इससे सारे मटेorro-穴 सारा कर लेंगे क्या होगा यह सांड जो रिफ्लेक्त बैकक आ रही है पूरी पूरी नहीं आएगी देखिए जैसा कि स्फीगर में घैक यहां से कई सांड वे जा रही है इस परसंद तक इधर से डाइरेक्ट पहुंची फिर इधर से रिफ्लेक्ट होकर कई जगह से रिफ्लेक्ट बैक होकर इस परसंद तक आवाज आ रही है लेकिन जब साउंड अब्यार्बिंग मठेरियल लगा दिया गया तो आप देख सकते हैं इस वाले वेब को को लिया ठीक साँड़े ऐसार वो गई जो इधर से जा रही थी यहां से जाने वाली साँड अनरजी जो इभर्व कलिया इधर से जाने वाले को अब्ल मिलल नहीं गताओं ऑग्र के अंदर किया जाता है वहां पर साउंड माटेरियल्स यूज की जिए जाते हैं ताकि जो ज्यादा तर इकोज को ज्यादा तर साउंड एनर्जी को क्या करें वो एप्जार्ब कर ले और कम से कम जो है रिवर्बरेशन टाइम हो उस अडिटोरियम का और लोगों को साफ साफ साउंड सुनाई दे एक टापिक है वाटर साप्स वेप्स साउंड को सोनिक भूम भी काथ है लिए सुपीड साउंड है और को स्पीड यानि साउंड की स्पीड कितनी होती है लगबक 340 मीटर पर सेकेंड और यदि इस स्पीड से ज्यादा तेज कोई object मूब कर रहा है तो उसको सुपर सोनिक स्पीड कहते हैं और जब इस स्पीड से कोई अबजेक्ट मूब करता है तो अपने पीछे अपने पीछे एक बिल्कुल सक्वाकार कर सकते हैं कोनिकल सेप में से एनरजी रिलीज करता है वेन अबजेक्ट से बुलेट फायर फ्रॉम ए गन और इस सूपर सोनिक जेट एयर क्राफ्ट मूब सूपर सोनिक स्पीड देन देशांड वे प्रोडूस बाइब देम और पाइल अप इन दे फॉर्म आफ एकों सेव्ड वेव नोन अस सॉक सुपर सोनिक स्पीड से कोई जेट प्लेन मूब करता है या बुलेट मूब करती है गन से तो क्या होता है कि एक बहुत ही कंबाइंड वे में कौन कल सेप में वेव प्रडूस होती है जो कि पीछे की तरब इस तरह बढ़ते हुए फैलते जाती है बहुत हायली से जब कोई चीज़ चलती है तो पीछे की और एक तरह का धखका लगता है एक तरह का फोर्स लगता है जो कि सतरह कौन कल सेप के रुप में पीछे के ओर बढ़ते हुए ख्रंब में जाती है और शांक वेप्स करीज एंध इनर्जी बहुत सावक्त होती है जो यह आइज होती है और जो यह कोनकल सेप में पीछे के ओर बढ़ते जा रहे हैं दुप में जीर याइजiran प्लेन को कभी आप देखिए तो उसको जब वो फ्लाई करता है तो क्या होता है कि बहुत आवाज हमको सुनाई देती है वह आवाज इस सोनिक बूम के कारण ही सुनाई देती है सौक वेप्स के कारण ही हमको सुनाई देती है और इसका ड्रावबैक क्या है कि वेने सौक वेप produced by a supersonic jet aircraft strikes a building the glass window pans start rattling and sometimes these glass windows and even break. इतनी energy होती है in shock waves में कि जब यह किसी building से टक्राते हैं तो building के जो खिर्कियों के सी से होते हैं वो बहुत तेजी से वाइब्रेट करने लगते हैं और कभी-कभी तो टूट भी जाते हैं इस इस बीकॉर्ज energy carried by the shock wave force the glass window pan to vibrate violently इसमें जो energy है उसी energy के कारण वो glass window बहुत तेजी से वाइब्रेट करने लगता है as a result of these vibration the glass windows pans में ब्रे कभी-कभी तूट भी सकता है तो ऐसा होता है तो इन waves को ही हम क्या करते हैं और यह कभ प्रड्यूस होंगी जब कोई object sound की speed से ज्यादा तेज से move करेगा तब यह sock waves यानि sonic इस वीडियो में टॉपिक डिसकस कर लेना चाहता हूं अब कोई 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 इसकाट